नमस्कार आप देख रहे हैं इंसाफ की बात मैं हूँ आपके साथ अनुजी आदमनू जिले के नगीना होडल मार की सड़क का कस्ता हाल हो चुगा है जिसकी वज़े से इस सड़क से गुजरने वाले लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है इतना ही नहीं सड़क तूटने की वज़े से गुजरने वाले वहनों को भी नुकसान हो रहा है बतावे कई जगों से लोग यहां व्यापार करने आते हैं सुनिए इस मामले में लोगों का क्या कुछ कहना है भाई जी बहुत ज्यादे परसानी हो रही है रोड इसको चलने में जो रास्ता और यह तो सालों से तूटा अब इसको गोर्मेंट को बनवाना चीए नहीं बनवा रही है इसी के साथ पीड़म डी कर दिकारी का क्या कहना है वह भी तरफ से यह हो रहा है कि इसकी वह डिविजिन में लगब कॐ पैंतिस किलोमेटर के लंबाई है इसको पूरे रोड को फोर लेनिंग करने के लिए HSRTC दोबारा rough course estimate क्यारत कर दिया गया है और उनको head office में जमा करा दिया गया है तो approval के लिए pending है इन दा मीन टाइम हमने PWD ने भी इसकी repair के लिए estimate submit कर दिया है head office में और इसकी approval जल्दी ही आने की उमीद है आते हैं इस पर टेंडर लगा तो जैसा कि आपने सुना की PWD विभाग के समसे सिंग कह रहे हैं कि सड़क के निर्मान को लेकर सरकार के पास से approval नहीं मिला है जैसे ही approval मिलेगा सड़क का टेंडर दे दिया जाएगा आपको बता दे कि दिल्ली अलवल रोट से होडल जाने वाली ये सड़क यूपी राजिस्तान सहीद दिल्ली को नू जिले से जोड़ती है इसलिए ये सड़क बेहत खास है लेकिन फिर भी इस सड़क की हालत खराब है जगा जगा गड़े हैं जिसकी बज़े से आए दिन हाथ से होते ही रहते हैं कवर ने तक दिसके साथ आप दिखते रहें इसाफ की बाद